अब हमारे पास बहुत तरह के अग्रीमेंट्स हैं, पीटीए है ना, Preferential Trade Agreement, जो Free Trade Agreement, PTA, FTA, CECA, CEPA, then Economic Union etcetera. मैं आपको सभी लाइन से समझाता हूँ, सरकारी डॉक्यूमेंट से ही हमने ये बोरो किया, आप भी जाकर देख सकते हैं। जो कॉमर्स, जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है वहाँ पर ये पड़े हुए हैं बहुत सारे डेफिनेशंस। तो वहाँ पर जो सबसे जो एसेंशियल है आपके लिए वो बता रहा हूँ मैं। जो Preferential Trade Agreement क्या होता है, अगर आपने इसको सिस्टमेटिकली समझ लेंगे, बहुत ही आसान सी चीज़ है ये, सिस्टमेटिकली ही समझ आती है वैसे तो। देखिए, मान लीजिए कि दो कंट्रीज थी, एक कोई कंट्री ए और एक कंट्री बी, आपस में ट्रेड करते हैं, ठीक है, they are trading amongst themselves and जो ये ट्रेड करते हुए दे they decide कि ओके ये जो दस आइटम्स हैं, ये जो दस जो प्रोडक्ट्स हैं पर्टिकुलरली, इन दस आइटम्स को तो हम इस तरह से जैसे ट्रेड करेंगे कि हम इन पे ड्यूटी नहीं लगाएंगे, ठीक है, we will not charge any duty. And इसके सिवा जो भी बाकी, जैसे जो हम टोटल हम बाकी सौ चीज़ें और ट्रेड करते हैं, उन हंड्रेड चीज़ों पर हम लगाते रहेंगे ड्यूटी, लेकिन इन दस आइटम पर नहीं लगाएंगे। अगर हम इस तरह की एक लिस्ट मेंटेन करते हैं कि हम इन पर नहीं लगाएंगे ड्यूटी, तो हम क्या कर रहे हैं, हम पीटीए कर रहे हैं, ठीक है। पीटीए का मतलब कि हम एक पॉजिटिव लिस्ट मेंटेन कर रहे हैं, ठीक है, बात ध्यान दीजिएगा कि हम एक पॉजिटिव लिस्ट मेंटेन कर रहे हैं कि जो भी चीज़ इस लिस्ट में लिखी हुई है इस पर हम ड्यूटी नहीं लगाएंगे, तो हम पीटीए कर रहे हैं। Then अब एक अलग से भी हो सकता है, let's say ए और बी आपस में ट्रेड करते हैं बहुत सारा एंड सौ आइटम्स को ये आपस में ट्रेड करते हैं, लेकिन अब ये एक लिस्ट बनाते हैं, ये लिस्ट में ये दस चीज़ें लिखते हैं, वो बोलते हैं कि जो इस लिस्ट में चीज़ें लिखी हैं सिर्फ इसी पर ही ड्यूटी लगाएंगे, इसके सिवा इसके सिवा जो भी चीज़ें होंगी बाकी सब चीज़ों पर कोई ड्यूटी नहीं है आपको। क्योंकि इसमें क्या होगा कि हमें सिर्फ ये देखना होगा कि ये लिस्ट के अंदर जो भी चीज़ हमारी इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रही है इस लिस्ट के अंदर लिखी हुई है, जी हाँ लिखी हुई है, तो अब इस पर ड्यूटी लगा दो। अच्छा नहीं लिखी हुई, बाकी सब चीज़ों पर किसी पर ड्यूटी नहीं है। अगर इस तरह की कोई चीज़ हो रही है that is known as FTA, ठीक है। एफटीए किस पर बेस्ड होता है, ये नेगेटिव लिस्ट पर बेस्ड होता है, this is known as exclusion list, ठीक है, इसको नेगेटिव लिस्ट बोलते हैं, हिंदुस्तान इसको एक्सक्लूजन लिस्ट बोलता है एशियान के कॉन्टेक्स्ट में, कि सिर्फ इसी लिस्ट पर आपकी ड्यूटी लग रही है, बाकी जो मर्जी लाई जाओ उस पर ड्यूटी नहीं लगेगी, ठीक है। तो पॉजिटिव लिस्ट में क्या होता है, जो सिर्फ इस लिस्ट में लिखा हुआ है उस पर नहीं लगेगी, बाकी सब पे लगेगी, ठीक है। तो मैं इसको हटा दूं यहाँ से, तो अब यहाँ देखिए यही है, बस लाइन से चलेगा। पीटीए में अग्री करते हैं दो पार्टनर्स कि हम क्या करेंगे, एक पॉजिटिव लिस्ट मेंटेन करेंगे, जिस पॉजिटिव लिस्ट में जैसे उसमें हम अपनी ड्यूटीज़ को रिड्यूस कर देंगे या फिर नहीं लगाएंगे, जो भी आपने डिसाइड किया, जो नो करना है या लो करना है, ठीक है। तो पॉजिटिव लिस्ट जो भी लिस्ट में लिखा होगा उसी पर ही सिर्फ आपका यहाँ पर जो अग्रीमेंट हो रहा है कि इन्हीं पर ही हम काम करेंगे और इन्हीं पर ही ड्यूटी लगानी है नहीं लगानी। मर्कोसर, मर्कोसर के साथ हमारा अभी पीटी है। मर्कोसर कहाँ पर है, जो लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ हैं, ठीक है। तो चार कंट्रीज हैं, वेनेजुएला भी है वैसे वहाँ पर, लेकिन अभी सस्पेंडेड है मर्कोसर से, तो इसलिए इंडिया का पीटीए उनके साथ चलता है। ऑलराइट, तो इसीलिए बहुत ही छोटी सी लिस्ट है जिसमें ट्रेड हो रहा है, सस्ता ट्रेड हो रहा है, बाकी सारा का सारा एक्सक्लूड, अभी उस पर कोई जो ट्रेड पे जो रियायत या छूट नहीं है, सिर्फ थोड़ी सी मुट्ठी भर चीज़ों पर ही सिर्फ छूट है, वो PTA. Then comes FTA. FTA और नेक्स्ट लेवल, आपने बोला कि ट्रेड बढ़ रहा है, चलो काम करते हैं और ड्यूटीज़ कम करते हैं बाकी चीज़ों पर, तो आपने फाइनली एक छोटी सी लिस्ट रखी जहां पर आपने जो उसी पर्टिकुलर लिस्ट पर आपने सिर्फ ड्यूटी लगाओगे, उसके सिवा किसी चीज़ पे ड्यूटी नहीं लगाओगे, ठीक है। इंडिया श्रीलंका एफटीए भी एग्जांपल है। और क्या है, पीटीए में एक पॉजिटिव लिस्ट होती है, ठीक है, एंड एफटीए में क्या होता है, नेगेटिव लिस्ट, जिसको नेगेटिव लिस्ट को हम एक्सक्लूजन लिस्ट भी कहते हैं, जिस पर ड्यूटीज़ नहीं हटाई जाती या एलिमिनेट नहीं की जाती। ऑलराइट, तो एंड then P जो एफटीए का दायरा और बढ़ जाता है और सारे प्रोडक्ट्स उसमें आ सकते हैं जो आपस में ट्रेड बढ़ाने के लिए ही थोड़ा इंकरेजमेंट है। Then comes CECA SEPA, और अपना स्कोप बढ़ाते हैं। सेका सेपा में क्या होता है, Comprehensive Economic Cooperation Agreement या फिर Comprehensive Economic Partnership Agreement, ठीक है। एंड then यहाँ पर सेका में जनरली हम क्या करते हैं कि चलो हमने सामान तो यहाँ वहाँ हम खरीद जो कर रहे हैं, जो ट्रेडिंग हो रही है, अब आपके आईपीआर का भी ध्यान रखेंगे, ठीक है, एंड इन्वेस्टमेंट को भी थोड़ा इनकरेज करें। इन्वेस्टमेंट भी इनकरेज होनी शुरू हो जाती है कि हम एक दूसरे में जब इन्वेस्ट करेंगे कुछ स्पेशल जो ट्रीटमेंट मिलेगा आपको, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट्स को, आईपीआर वगैरह को ध्यान रख के और एरियाज क्या हो रहे हैं, ब्रॉड होते जा रहे हैं, ठीक है। That is that is when हम किसकी तरफ मुड़ रहे हैं, सेपा या सेका की तरफ। इंडिया कोरिया हम सेपा हमारे पास है अभी, ठीक है, ये इसलिए ज़्यादा कॉम्प्रीहेंसिव होते हैं एंड पर्टिकुलरली ये एफटीए से ज़्यादा जैसे एरिया कवर करते हैं। आईपीआर की प्रोटेक्शंस और ज़्यादा सॉलिड होती हैं कि अगर एक पर्टिकुलर कंट्री का सामान दूसरी कंट्री में कॉपी पेस्ट करके कोई बेच रहा है, ट्रेडमार्क वायलेशन हो रही है, तो उसका ज़्यादा ध्यान रखा जाएगा, ठीक है। एंड अदरवाइज बाकियों का भी रखा जाएगा, लेकिन इन पर ग्रेटर जो यहाँ पर एक प्रोटेक्शन है एंड एक तरह से ज़्यादा सुनवाई अच्छी है। ऑलराइट, तो गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट्स में आपको पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा, ठीक है, डिस्प्यूट्स जल्दी हैंडल हो जाते हैं आपके, और रेगुलेटरी एस्पेक्ट और डीप हो जाते हैं आपके, और मतलब जो रिश्ते और मजबूत होने की बात हो रही है। म्यूचुअल रिकग्निशन अग्रीमेंट्स भी यहाँ पर शामिल होते हैं, हम आगे देखेंगे, वैसे मैं आपको फटाफट समझाता हूँ क्या होता है। एमआरएज, एमआरएज होते हैं जैसे let's say कि अगर इंडिया में किसी ने डिग्री करी और हमारा किसी के साथ सेका है या सेपा भी है, तो हम हमारी डिग्री की वैल्यू वहाँ भी होगी। सिमिलरली अदरवाइज अगर आप जैसे आप UPSC का फॉर्म भी भरते हैं, अगर आपने कहीं बाहर से डिग्री करी है तो आपको उसका इक्विवेलेंट लेना पड़ता है, इंडिया में उसका इक्विवेलेंट इक्विवेलेंट क्या है, तो लेकिन अगर सेका सेपा हो हमारा किसी के साथ तो हमारी डिग्री वहाँ की डिग्री बिल्कुल बराबर कहलाएगी, ठीक है। तो ये बात ज़रूरी है। एमआरएज बोलते हैं mutual recognition agreements. And then उसके बाद नेक्स्ट लेवल पे आता है Custom Union. Custom Union में आपस में तो हमने ट्रेड कर रहे हैं बिल्कुल फ्रीली, जीरो ड्यूटी की तरह। हमने क्या किया, अब हमने जैसे एक हमने कुछ कंट्रीज ने मिलकर आपस में ग्रुप बना लिया एक, एंड उस ग्रुप में आपस में तो ट्रेडिंग हो रही है बिल्कुल फ्रीली, आपस में, ठीक है। लेकिन वो कह रहे हैं कि हम अगर हमने बाकियों के साथ जो हमने जो भी डीलिंग करनी है वो भी हम कॉमन करते जाएंगे, ठीक है। हम बाकियों के साथ लेट्स से एक कंट्री ए था, इसका पार्ट कंट्री बी भी था, सी भी था, तो अब वो बोलते हैं कि हम ए बी सी हम आपस में तो फ्रीली ट्रेड कर रहे हैं, अगर हमने बाकियों के साथ लेट्स से इंडिया के साथ डील करना है तो अच्छा इंडिया के साथ क्या रखा जाए रेट, तो जो भी रेट रखेंगे वो सभी तीनों बिल्कुल आपस में देखभाल कर एकदम डिस्कशन करके रखेंगे एंड लेट्स से डिसाइड करेंगे अच्छा टेन परसेंट ड्यूटी लगानी है इंडिया के साथ, तो तीनों ही इंडिया को टेन परसेंट ड्यूटी लगाएंगे, ठीक है। जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ कॉमन टैरिफ्स मेंटेन करते हैं। साउथ अफ्रीका का एक Custom Union है जिसमें तीन कंट्रीज हैं, जो सॉरी जो इंपॉर्टेंट कंट्रीज है साउथ अफ्रीका तो इंपॉर्टेंट कंट्री है नामीबिया, बोत्सवाना, स्वाजीलैंड, लेसोथो भी है। लेसोथो लैंडलॉक्ड कंट्री आपने पढ़ा हुआ है इसके बारे में, है ना। ईयू भी इसका एग्जाम्पल है, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ कॉमन टैरिफ मेंटेन करते हैं। ईयू Common Market का भी एग्जाम्पल है, आगे देखते हैं कैसे। Common Market एक स्टेप और डीप हो गया Custom Union से। यहाँ पर क्या हुआ कि लेबर भी फ्रीली मूव कर रही है, कैपिटल भी फ्रीली मूव कर रहा है, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में इन्वेस्टमेंट ले जानी है, कोई ऐसे परमिशंस की रिक्वायरमेंट नहीं है कि वहाँ के आरबीआई से पूछना पड़ेगा एटसेट्रा। टेक्निकल स्टैंडर्ड्स कॉमन होते जा रहे हैं, ठीक है। एक और मार्केट ऐसी बनती जा रही है, स्ट्रॉन्ग मार्केट, जहाँ पे इंटीग्रेशन और डीप है। यूरो, यूरोपियन Common Market एग्जाम्पल है। नेक्स्ट लेवल आता है Economic Union का। वहां पर क्या हो रहा है कि सिर्फ और सिर्फ ये Common Market ही नहीं रह गई अब, सारे के सारे जो लेबर कैपिटल वगैरह सब नहीं है, इवन कि हमारे जो अब जो बाकी मॉनेटरी पॉलिसीज, फिस्कल पॉलिसीज भी हार्मोनाइज होने शुरू हो गई हैं कि सिमिलर तरह के टैक्स लगा रहे हैं हम लोगों पर एंड अप, अपने सिटीजन्स पर, एंड जो, जो दो कंट्रीज, पांच कंट्रीज, दस कंट्रीज जो भी मेंबर्स हैं उसका Economic Union का, जैसे हमारी ईयू है तो उनके फिस्कल मॉनेटरी पॉलिसीज बिल्कुल सिमिलर होती जा रही हैं। एग्जीक्यूटिव जुडिशियल जो इंस्टीट्यूशंस सिमिलर तरह से बिहेव करते हैं, वो तो नेक्स्ट ही लेवल की इंटीग्रेशन है, बस आर्बिट्ररी बॉर्डर्स हैं कहने को, लेकिन बिल्कुल फ्री मूवमेंट है वहां पर। यूरोपियन यूनियन इसका एग्जाम्पल है। देन ठीक है, ये आपने बात समझी यहाँ पर, इसको पक्का रिवाइज कर लेना कि ये जो सभी सभी चीज़ें हैं जो अपने पास पीटीए से शुरू होता है, FTA, CECA, CEPA, custom union, then common market, economic union, ठीक है।